Hey guys, welcome to the new video. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरबीआई के पांच नए अपडेट के बारे में जो कि यूपीआई के रिगार्डिंग है। आप भी अगर यूपीआई यूज़ करते हो, डेली आप ट्रांजैक्शन करते हो, तो आपको ये पांचों नियम या फिर जो पांचों बदलाव है यूपीआई के रिगार्डिंग वो आपको पता होना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले हम बदलाव की बात करें तो एनपीसीआई ने गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे जैसे जितनी भी पेमेंट ऐप्स कंपनियां हैं उन सभी को उन नंबर को निष्क्रिय करने के लिए कहा गया है, उन यूपीआई आईडी को डीएक्टिवेट करने के लिए कहा गया है जो एक साल से यूज़ में नहीं है या एक साल से आप उसको इनएक्टिव अगर है तो। तो ये जो है जो बदलाव है दोस्तों ये उस चीज़ को देखते हुए किया गया है ताकि कोई फ्रॉड जो है इसके रिगार्डिंग ना हो पाए। दूसरी हम बात करते हैं दोस्तों कि आरबीआई ने जो है यूपीआई की लिमिट को एक लाख से बढ़ा के पाँच लाख कर दिया है। हालांकि ये जो यूपीआई की लिमिट है दोस्तों ये सभी कैटेगरी के लिए नहीं बढ़ाया गया। जो शैक्षणिक संस्थान है या फिर हॉस्पिटल्स है, मतलब एजुकेशनल पर्पस से और हॉस्पिटलाइजेशन के केस में अब जो यूपीआई की लिमिट है वो एक लाख से बढ़ के पाँच लाख हो गई है। अब आप जो है पर डे पाँच लाख तक की भुगतान इन दो कैटेगरी के बिहाफ पे आप कर सकते हो। तीसरा दोस्तों हम अपडेट की बात करते हैं तो ऑनलाइन वॉलेट जैसे प्रीपेड भुगतान उपकरणों का प्रयोग करके किए गए दो हज़ार से रुपए से अधिक के कुछ बिजनेस यूपीआई ट्रांजैक्शन पे 1.1% का जो है इंटरेस्ट चार्ज शुल्क भी लग सकता है। अब हम बात करते हैं चौथे उसकी, जो चौथा बदलाव किया गया है दोस्तों उसमें यह किया गया है कि जो भी ऑनलाइन जितने भी फ्रॉड होते हैं उसको रोकने के लिए अगर आप किसी नए पर्सन को फर्स्ट टाइम दो हज़ार रुपये का ट्रांजैक्शन करते हो तो वो जो ट्रांजैक्शन है वो उसमें आपको चार घंटे का समय लग सकता है और ये जो चार घंटे का समय है ये as a buffer time count होता है और इस टाइम के दौरान आप जो है अपने पेमेंट को मॉडिफाई या फिर डिलीट भी कर सकते हो। हम दोस्तों पांचवें अपडेट की बात करें तो पांचवें अपडेट में ये है कि जो आरबीआई ने जो है जापानी कंपनी हिटैची के सहयोग से अब पूरे भारत में यूपीआई एटीएम की जो है शुरुआत करने की ट्राई कर रही है। इससे क्या होगा कि अब आप अपने क्यूआर कोड को स्कैन करके यूपीआई के थ्रू आप एटीएम से पैसा विड्रॉ कर सकते हो। मतलब आप जो है यूपीआई वाले एटीएम की जो है स्थापना आरबीआई करने जा रही है। तो दोस्तों ये पांचों जो आरबीआई के नए अपडेट्स हैं यूपीआई के बारे में ये सभी लोगों को पता होना चाहिए। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग अगर वीडियो पसंद आई तो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।